जय माता दी दोस्तों, आज हम बात करेंगे Singh राशि वालों के लिए 9 सितंबर बुधवार का दिन कैसा रहने वाला है। आइए शुरू करते हैं। हिंदू पंचांग के अनुसार कृष्ण पक्ष की सप्तमी तिथि, कृतिका नक्षत्र जो कि ग्यारह बजकर सोलह मिनट तक रहने वाला है और उसके बाद रोहिणी नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा। सूर्य इस समय Singh राशि में रहने वाला है और वहीं चंद्रमा वृषभ राशि में। ऐसे में आज का दिन आपका कैसा रहने वाला है इसके बारे में जानेंगे। आज हम बात करेंगे आपकी फैमिली के लिए, दाम्पत्य जीवन के लिए, लव लाइफ के लिए, शिक्षा के लिए, स्वास्थ्य के लिए, बिजनेस और व्यापार के लिए, जॉब के लिए, फाइनेंशियल स्थिति के लिए और अंत में बात करेंगे उपाय की, जिसे करके आज के दिन को बेहतर बना सकें। साथ ही बात करेंगे शुभ समय और राहु काल की। राहु काल में किसी भी शुभ काम की शुरुआत नहीं करनी चाहिए क्योंकि वो काम आपके पूरे नहीं हो पाते हैं। सबसे पहले बात करें आपकी फैमिली के बारे में। आज का दिन आपकी फैमिली के लिए बेहतर दिन कहा जा सकता है क्योंकि आपकी फैमिली में किसी रिलेटिव का आना हो सकता है। इससे आपके फैमिली का माहौल बेहतर हो जाएगा। पूरा दिन फैमिली का माहौल बहुत ही बेहतर रहेगा। इस समय आपको लोगों का सहयोग और मेल जोल भी काफी देखने को मिलेगा, इसलिए आज के दिन को बेहतर कहा जा सकता है। बात करें दाम्पत्य जीवन की, आज आपका वैवाहिक जीवन बहुत ही अच्छा कहा जा सकता है। आज आपको अपने जीवन साथी का आपके महत्वपूर्ण कामों में सहयोग मिलने जा रहा है। साथ ही आपको अपने जीवन साथी की सलाह बहुत ही कारगर साबित होगी, इसलिए अपने महत्वपूर्ण कामों को आज आप अपने जीवन साथी से भी शेयर कर सकते हैं। इस समय आपका वैवाहिक जीवन और संतान को लेकर बेहतर दिन कहा जा सकता है। बात करें लव लाइफ की, तो आज का दिन लव लाइफ को लेकर बेहतर दिन कहा जा सकता है। रोमांस से भरा हुआ दिन कहा जा सकता है। इस समय आपकी लव लाइफ में सब कुछ बेहतर देखने को मिलेगा। बात करें आपके स्वास्थ्य की, तो आज का दिन आपके स्वास्थ्य को लेकर बेहतर दिन नहीं कहा जा सकता। इस समय आपको पेट से संबंधित तकलीफ हो सकती है, पाचन से संबंधित तकलीफ हो सकती है, इसलिए आप अपने खान पान पर विशेष रूप से ध्यान दें। खुद को स्वस्थ रखने की कोशिश करें। योगा, प्राणायाम, मेडिटेशन, एक्सरसाइज, इन चीजों को अपने जीवन में शामिल करें जिससे कि आप स्वस्थ रहें, फिट रहें। बात करें आपकी शिक्षा की, तो आज आप अपने लक्ष्य को ध्यान में रखते हुए अध्ययन अध्यापन में लगे रहेंगे। आज आप समय को व्यर्थ नहीं गंवाएंगे, इसलिए आज के दिन आपकी शिक्षा को लेकर बेहतर दिन कहा जा सकता है। बात करें बिजनेस और व्यापार की, तो आज का दिन आपके बिजनेस और व्यापार को लेकर बेहतर दिन कहा जा सकता है क्योंकि आज आपको अपने भाग्य का भरपूर सहयोग मिलने जा रहा है, जिससे कि आप अपने बिजनेस और व्यापार से संबंधित परेशानियों को आप खुद ही दूर करेंगे और भरपूर मेहनत के बाद इस समय आपको भरपूर सफलता मिलने जा रही है। पूरा दिन बिजनेस और व्यापार में आप व्यस्त रहेंगे और आपको अपने कामों में सफलता भी प्राप्त होने जा रही है, इसलिए आज के दिन को आपके बिजनेस और व्यापार के लिए बेहतर दिन कहा जा सकता है। बात करें आपकी जॉब की, इस समय आपकी जॉब में आपका भाग्य भरपूर सहयोग कर रहा है, इसलिए इस समय आपकी जॉब से संबंधित समस्याओं का निवारण होगा। साथ ही आप अपने समाज में भी बहुत ही अधिक प्रसिद्ध होंगे और आपकी कीर्ति इस समय बहुत ही अधिक होने जा रही है, इसलिए आज के दिन को बहुत ही बेहतर दिन कहा जा सकता है, बहुत ही भाग्यशाली दिन कहे जा सकते हैं।
आज का दिन बिजनेस, व्यापार और जॉब को लेकर बेहतर दिन कहा जा सकता है। बात करें फाइनेंशियल स्थिति की तो इस समय आपकी फाइनेंशियल स्थिति बेहतर रहेगी। फाइनेंशियल स्थिति में किसी तरह की कोई परेशानी उत्पन्न नहीं होगी। बात करें यदि उपाय की तो आज आप गायत्री मंत्र का जाप करें और साथ ही भगवान गणेश को दूर्वा चढ़ाएं। ऐसा करने से आपके बिजनेस, व्यापार और अन्य कामों से संबंधित विघ्न बाधाओं का अंत होगा। बात करें यदि शुभ समय की तो आज का पूरा दिन शुभ रहने वाला है, यानी कि सर्वार्थ सिद्धि योग आज के दिन बनने जा रहा है। तो इसलिए आज पूरा दिन किसी भी शुभ काम की शुरुआत आप कर सकते हैं, लेकिन फिर भी आपको राहु काल का ध्यान जरूर रखना चाहिए। तो राहु काल का समय दोपहर बारह बजकर अठारह मिनट से शुरू होकर एक बजकर बावन मिनट के बीच रहने वाला है। इस समय पर आप कोई भी शुभ काम ना करें, क्योंकि इस समय पर किए गए काम पूरे नहीं हो पाते हैं। तो दोस्तों, जाना आपने 9 सितंबर बुधवार का दिन Singh राशि वालों के लिए कैसा रहने वाला है।